हाय दोस्तों, मैं हूं प्रसेनजीत और आप देख रहे हैं Computorism. दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे एक एक्सेल शीट में किस तरह से डिफरेंट टाइप ऑफ फॉर्मेट्स को एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट किया जाता है। चाहे वो एक्सेल फॉर्मेट हो, पीडीएफ फॉर्मेट हो, यहाँ तक कि एम पी फोर, एम पी थ्री भी आप यहाँ पे एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर सकते हो एक्सेल शीट में। उसके बाद उस एक्सेल शीट को आप दूसरे किसी यूज़र को भी मेल कर सकते हो, वो भी बड़े आसानी से उन सारे ऑब्जेक्ट्स को देख सकता है, पढ़ सकता है, सुन सकता है। ठीक है, तो दोस्तों ये बहुत ही यूज़फुल एक टूल है, इसको पूरी तरह से जानने के लिए वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं कुछ डेटास को एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट करके रखा हूँ पहले से, जो कि अलग-अलग फॉर्मेट में है। जैसे ये देखिए एक्सेल फॉर्मेट में है, यहाँ पे ये पीडीएफ फॉर्मेट में है, ये वाला डेटा एम पी फोर में है, ये वाला डेटा एम पी थ्री में है, यहाँ तक कि जिप फॉर्मेट में भी आप डेटा को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, ऐसे बहुत सारा फॉर्मेट्स है जो आप यहाँ पे एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर सकते हो, लेकिन एक फॉर्मेट है जो कि आप यहाँ पे इस तरीके से इंसर्ट नहीं कर सकते हो। वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा कि कौन सा फॉर्मेट आप यहाँ पे इंसर्ट नहीं कर पाओगे और उसका तरीका क्या है इंसर्ट करने का, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है, जब भी आप कोई डेटा किसी भी फॉर्मेट में हो, चाहे आप उसको एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर रहे हो, तो यहाँ पे एक बटन क्रिएट हो जाता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे एक बटन क्रिएट हो गया है और इसके ऊपर जैसे आप डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए वो डेटा जो है वो ओपन हो जाएगा। जैसे देखिए ये यहाँ पे डेटा जो है वो ओपन हो गया। यहाँ पे आप इसको एडिट भी कर सकते हो। मान लीजिए मैं यहाँ पे कुछ लिख दिया, इसके बाद सेव करके इसको बंद कर दिया। ठीक है, अगर मैं फिर से खोलूँगा तो देखिए यहाँ पे ये जो मैंने चेंजेस किया था वो यहाँ पे रह जाएगा। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, फिर से सेव करके बंद कर देता हूँ। अभी देखिए यहाँ पे ये नहीं रहेगा क्योंकि मैं लास्ट इसको डिलीट करके सेव किया था। तो इसका मतलब ये है कि चाहे बटन क्रिएट क्यों ना हो जाए, आप यहाँ पे डेटा को एडिट भी कर सकते हो जो एडिटेबल होगा। मतलब अभी एम पी फोर में जो डेटा है उसको तो आप एडिट नहीं कर पाओगे, तो जो फॉर्मेट्स एडिटेबल होगा उसको आप एडिट कर सकते हो, करके सेव कर सकते हो। ठीक है, इसको अगर मैं दूसरे किसी यूज़र को थ्रू मेल भेजता हूँ, वो भी बड़े आसानी से मेरे ही तरह इन सारे डेटास को देख पाएगा, उसके ऊपर काम कर पाएगा, सुन पाएगा और एडिट भी कर पाएगा। ठीक है, तो चलिए अभी देखते हैं इसको इंसर्ट किस तरह से किया जाता है। तो नेक्स्ट सीट में चलते हैं जहाँ पे ये ब्लैंक है। इसके बाद हम लोग को जाना होगा इंसर्ट टैब में और इसके अंदर एक ऑप्शन आता है टेक्स्ट। ठीक है, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो लास्ट ऑप्शन है ऑब्जेक्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, ये ऑब्जेक्ट ऑप्शन जो है वो ये बाहर भी होता है, तो ये जो ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है यहाँ पे तो वो लिखा हुआ नहीं रहेगा, बस छोटा सा एक आइकन रहेगा, ये वाला आइकन छोटा ये रहता है। और अगर आपका एक्सेल जो है वो पुराना वर्जन है तो आपको बाहर में ही ऐसे बड़ा आइकन मिल जाएगा और नीचे ऑब्जेक्ट लिखा हुआ भी मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो ये थोड़ा देख लीजिएगा। तो इसके ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए एक विंडो खुल जाता है।
ठीक है। तो फर्स्ट टैब में क्या दिखा रहा है, ऑब्जेक्ट टाइप, मतलब जो जो टाइप या फिर जो जो फॉर्मेट्स यहाँ पे सपोर्ट करता है वो सारे फॉर्मेट्स यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद क्या है, क्रिएट फ्रॉम फाइल्स, ठीक है। यहाँ से हम लोगों को फाइल उठाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, ब्राउज यहाँ पे क्लिक करेंगे और फाइल लोकेशन जहाँ पे है वहाँ पे जाना है। तो मेरा डेस्कटॉप में है तो मैं क्या करूँगा, डेस्कटॉप में जाऊँगा। तो मान लीजिए मैं यही एक्सेल शीट को यहाँ पे अटैच करना चाह रहा हूँ जो डेटा वन बोल के लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्ट हो गया। इसके बाद इंसर्ट कर देंगे। तो जैसे इंसर्ट पर क्लिक किया तो डेटा देखिए यहाँ पे आ गया है। तो दोस्तों इसके बाद दो ऑप्शंस आता है, लिंक टू फाइल और डिस्प्ले एज आइकन। तो डिस्प्ले एज आइकन के ऊपर हम लोग को ऐसे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए आइकन आ जाता है और उसके साथ डेटा का जो नाम होगा वो भी आ जाता है। तो सेम वाइज यहाँ पे एक बटन क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, और ये आपको आइकन दिखेगा विद this name, ठीक है। अगर आपको इसको चेंज करना है तो चेंज आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आप नेम चेंज कर सकते हो, जो भी आपको लगे कि नेम ठीक है आप यहाँ से चेंज कर सकते हो और आइकन आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। बहुत सारा आइकन यहाँ पे दिया हुआ है। तो फिलहाल मैं इसको ऐसे ही डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे ओके कर दूंगा। तो जैसे ही ओके किया तो देखिए यहाँ पे एक बटन क्रिएट हो गया है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद डबल क्लिक करेंगे इसके ऊपर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे डेटा जो है वो पूरी तरह से यहाँ पे ओपन हो गया है। इसके बाद आप इसके अंदर भी काम कर सकते हो। काम करके सेव करने के बाद ये जो भी चेंजेस आप करोगे तो वो सेव हो जाएगा। तो चलिए दूसरा एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। फिर से हम लोग टेक्स्ट में जाएंगे, ऑब्जेक्ट्स के ऊपर क्लिक करेंगे, क्रिएट फ्रॉम फाइल यानी कि नेक्स्ट टैब में जाएंगे, ब्राउज करेंगे, डेस्कटॉप में जाएंगे। तो चलिए एक एम पी फोर में आप लोगों को यहाँ पे अटैच कर लेता हूँ। डेटा थ्री इंसर्ट मैंने कर दिया, डिस्प्ले एज आइकन, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा आप यहाँ से नेम और आइकन चेंज कर सकते हो। फिलहाल मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। इसके बाद ओके कर देता हूँ। तो देखिए ये भी यहाँ पे क्रिएट हो गया है। तो देखिए ये कितना यूज़फुल है। आप एम पी फोर फॉर्मेट्स को भी यहाँ पे बड़े आसानी से इंसर्ट कर पाओगे। इसी तरह से बहुत सारा ऐसे फॉर्मेट है, लाइक आप कह लीजिए पावर पॉइंट हो गया आपका, आपका बीट मैप फॉर्मेट हो गया, आपका टेक्स्ट फॉर्मेट हो गया, एम पी थ्री, यहाँ तक कि एक फोल्डर को आप जिप फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के बाद उस जिप को भी आप यहाँ पे एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट में जाके आप थोड़ा यहाँ पे कलर वलर भी चेंज कर सकते हो, जैसे मेरा किया हुआ था एग्जाम्पल में, मैं थोड़ा यहाँ पे कर देता हूँ। अभी मान लीजिए मैं इसको कर देता हूँ रेड, ठीक है। तो देखिए ऐसे आप फॉर्मेटिंग भी कर सकते हो, इसका साइज जो है ऐसे बड़ा छोटा भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अगर हटाना है बस इसको सिलेक्ट कीजिए, सिलेक्ट करने के बाद इसको आप डिलीट कर दीजिए, बस ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है, बहुत आसान है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा था कि एक फॉर्मेट जो है उसको आप इस तरह से अटैच नहीं कर पाओगे, वो ये है कि JPEG format को आप इस तरह से एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट नहीं कर पाओगे। उसके लिए आपको इंसर्ट टैब के अंदर ही एक ऑप्शन होता है पिक्चर्स बोल के, ठीक है, यहाँ से आपको इंसर्ट करना है। तो पिक्चर्स के ऊपर क्लिक करते ही ऑप्शन आता है दो, दिस डिवाइस एंड ऑनलाइन पिक्चर, तो आपको दिस डिवाइस करना है, ठीक है। फिर आपको फाइल लोकेशन में जाना है, तो मेरा डेस्कटॉप पे है, मैं यहाँ पे एक जेपीजी इमेज को चूज़ कर लेता हूँ दोस्तों। लेकिन प्रॉब्लम जो है कि जैसे कि हम लोग ऑब्जेक्ट से इंसर्ट कर रहे थे डेटास को, तो वो बटन क्रिएट हो जा रहा था, लेकिन यहाँ पे ना ये जो इमेज है इसके लिए बटन क्रिएट नहीं होगा, वो डायरेक्ट यहाँ पे आ जाता है इमेज इस तरह से, ठीक है। लेकिन जो इमेज है अगर आप बिट मैप में उसको कन्वर्ट कर लिए तो आप उसको यहाँ पे अटैच कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों यही था, इस तरह से आप बहुत सारे फॉर्मेट्स को एज एन ऑब्जेक्ट इंसर्ट कर सकते हो एक्सेल में, और उसको आप दूसरे किसी यूज़र को भेज भी सकते हो, वो भी इसके ऊपर बड़े आसानी से काम कर सकता है। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तों, एक एक्सेल फाइल के अंदर, जैसे मैंने यहाँ पे एक ब्लैंक एक्सेल फाइल के अंदर बहुत सारा डेटा को यहाँ पे इंसर्ट करके रखा हूँ, तो इससे उस एक्सेल फाइल का साइज भी ऑब्वियसली बढ़ जाता है, तो ये थोड़ा ध्यान में रखिएगा। तो मेरे बोलने का मतलब ये था, हर एक अटैचमेंट के बाद आपका एक्सेल फाइल का साइज बढ़ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को ये समझ में आया किस तरह से ये काम करता है। तो दोस्तों अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पे नए हो, को एक्सेल जो है एडवांस लेवल पे सीखना है तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो डालूँ तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ नया आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।